जैसा कि हम जानते हैं कि अभी CBC Board Exams चल रहे हैं, तो कल ही हमारा Science का पेपर था Science के बहुत, Science और Maths ये दो बहुते टफ सब्जेक्ट्स माने जाते हैं और इन ये exam अच्छा होना मुदला बहुत बड़ी बात होती है तो जैसा कि Physics portion और Chemistry portion, Science का मैं को बहुत टफ लगता था बट कल मैंने रियलाइस किया कि Yes, I can attempt these questions also in a better way ये सिफ दो वज़े से हो पाया पहला तो मेरा Hardwork और दूसरा मेरा Patience Level जो मैंने Google Classes में आके सीखा यहां पर हम लोग ये गलती करते हैं कि हम एक planning तो बना लेते हैं पर उसको कभी attempt नहीं कर पाते हैं हमेशा कभी delay पढ़ जाते हैं या फिर distractions बहुत आग होता हैं यहां पर हम सुबह 8 बजे आते थे सुबह 8 बजे से लेकर हम लोग करिवन शाम को 6 बजे तक लगातार स्टेडी करते थे और उस स्टेडी में यह हमारा एक सारे doubt क्लियर हो जाते हैं दूसरा यहां पर 5-6 बजे ग्रूप में साथ में बैठकर या इंडी विशली वग करते थे तो आइडियास का भी शेर हो पता था तो एक बहुत ही अच्छी तयारी हो पाई यहां पर और यह हमारी प्लैनिंग थी 6 दिनों की जिसमें starting के 4 days हमने पूरी theory complete की और लास्ट के 2 दिन हमने से paper दिये paper solve किये, nearly हमने 17-20 paper solve किये और उन सभी papers में के जो questions थे वो हमारी original paper में मेरे को मिले तो मैं जो आगे 10th class में आएंगे या फिर जो attempt करेंगे आगे science की, maths के paper उनको बस यही advice देना चाहते हूं कि हमें हमेशा पूरी planning के साथ work करना चाहिए और जो आपकी planning है उस पे आप पूरी तरह से खड़े उतरें कोई भी उसमें गलती ना करें और अपना जो goal है उसको बार बार यार दिलाने वाला कोई होना चाहिए खड़े से मारे साथ एक्षिय से थाट।